कि नमस्कार और आदाब लगनौ वासियो मैं हूँ निमिशा राइजादा और आज मैं एक्स्टोर कर रही हूँ चौक एरिया मेर पीछे यहां पे शाही तलाब है और अधर सतकंडा करके जगा है यहां इस साइड पे क्लॉक टावर है और अभी हम लोग थोड़ी देर में जाएंगे रूमी दर्वाजा और भूल भुलाईया और सब कुछ दिखाएंगे आपको तो चलते तो मैं यहां पे किसी के साथ आई हूँ अगरा मेरे इंस्टाग्राम पे तो आप इसको जानते हैं यह है यह है वन्गल हर्जर्णी मेरी वेस्ट्रेंड और शी इस अलसो यूट्यूबर तो मेरा चैनल का नाम है जिस्पे प्लीज सब्सक्राइब करियेगा तो मैं चौक मे जो करने की चीजें वो दिखाऊंगी इसमें मॉन्यूमेंट्स और खाना पीना सब है लेकिन अगर आपको सिरफ फूड स्पेसिफिक देखना है कि वेजेटेरियन खाना चौक में कहां क्या अच्छा मिलता है तो अप इसकी वीडियो देखेगा हम लोग दोनों अपने अप अच्छा मेरे पीछे इसमें यह जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं इसको कहते है सत खंडा यह जो राजा थे हां के वो अपनी रानी के लिए बनवा रहे थे साथ नंजी का ताकि वो चांद देख सके लेकिन जब तक इसका चौथा माला तयार हुआ तब तक रानी की अनफॉचनेटली डेथ हो गई इसलिए यह उन्होंने कंप्लीट नहीं करवाया और इसका कंस्रक्षिन रोफ दिया है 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 कि मैं बड़ा इमाम बड़ा आचुकी हूँ यहां पर चार में चीजे हैं जैसे कि आप देख सकते हैं एक यहां पर मॉस्क है मस्जिद है बड़ा इमाम बड़ा तो है ही एक बावली है और जो मेरा परस्नल पेवरेट है यहां पर मैं कई बार आचुकी हूँ भूल भूलाईया हम लोग अब भूलाईया में प्रवेश कर रहे हैं है इधर रस्ता जो भी दिखाया वह गुप्त रस्ता था पुराने जवाने में जो राजा लोग होते थे वह ऐसे रस्ते यूज करते थे शहर से बहार निकलने के लिए भूब कहते है कि यह दिल्ली भी जाता है आगरा तक जाते रस्ते लेकिन अब यह बंध है अगर आपको अंधेरे या थोड़ी अक्लोसट स्पेसिस से डर लगता है ज़ी मुझे थोड़ा बहन लगता है अगर हम पूरा एक्स्प्लोर कर रहे हैं, अंदर अंदर भी जा रहे हैं, तो पूरा पूरा अंधेरा है, तो फड़ा से मेंटली प्रेपर हो के आईएगा, और गाइड लेना चाहे है, हाँ, गाइड कर सकते हैं, जब हम लोग यहां आये थे, तो हमको बड़ा इमामबाडा क और उसमें बाहर बाहर से सब दिखाया है, तो इमामबाडा के लिए अलगी गाइड में लेका ता, और फिक्स ड्रेट्स है यहां, इमामबाडा के गाइड के तो, हैं यह पूरा का पूरा, और और इसमें यूज किया गा है, इसको बनाने के लिए, कोई मेटल नहीं है, सालों पुराना है, मतलब लोग, लोगों ने इसको डिस्ट्रॉई कर रखा है, लोग खरोच रखा है, नाम लिख रखे, मेरी एक रिक्वेस्ट है सबसे, प्लीज हमारे जो प्राइड है हमारा रखनों का, उसको डिस्ट्रॉई ना करें अधि अमारा पर हैं, यहां पर तीन हॉल है, एक है पर्शिन हॉल जो सबसे बड़ा और मेन हॉल है, दूसरा है चाइना आघ दिस्रा है इंडिया हॉल, जो पर्शिन हॉल है, वह एशिया का वन of the large a star hall है इसकी खासियत है कि यह बिना किसी पिलर के बीच में खर İyi तो बकत कहीं आन्या तुम क्या कही हो गारी हो चिना फोरा लगदा प्याँ सड़्री पंजाबी हो इच्च में बावली पे मूँ इस जगवी खासियात यह है कि जो राजा थे वो यहां से दुश्मनों को बहुत दूर से आते वे देख लेते थे तुरन दुने पता चल जाता था कि कौन आ रहा है और वो तुरन तीर कमान चला के अगर दुश्मन आने तो उनको माल देख लेकिन दुश्मन को नहीं पता चलता था कि अंदर कौन कहां है और कहां से चला रहा है टिकेट यहां भी 50 रुपे पर परसं था तो हम दोनों को 100 रुपीज पड़ा फॉरण नर्स के लिए और महेंगा है अब हमने यहां पर पूरा एक्स्प्लोर कर लिया है तो अब हम लोग जा रहे हैं खाने पीने तो हम लोगई है सवेश स्क्री लास की लिए टो हम लोगई है फस्वेश लेश्ड़िक और चर्णाफद धरे फोगप जिए यहां है यह बहुत चीजे मिलती हैं, वड़िया का सबसे पेमस है लसी, एक तो मुझे लसी बहुत पसंद है, आई वोस नेवर लसी परसन वट जब से यहां की पी है, मैं पागल होगी तो यह तो यह की मस्ट राए, उपर एसे मलाई बड़ी लिया, युम्मी और हम लोग यहां पर च अभी हम लोग यहां पर मलाई मक्षन खा रहे हैं, यह लगनाव की एक और स्पेशल्टी है, और यह यूजिली सरफ विंटर सीजन में बनता है, तो अभी थोड़ा मार्च वार चल रहा है, तो अभी भी भी यह मिल रहा है, और यह बहुत टेस्टी होता है, और यह दूद और क्रीम से बनता है, बहुत सॉफ्ट एक दम मेल्टिन माउथ वाला स्टक्चर है, इसका, इसा लग रहा है, बादल खा रहे हैं, तो हम लोग इस समय राम आस्रे वाला मिठाई वाला शॉप ढून रहे हैं, और गाड़ी या किसी वैसे वेहिकल से वहां तक मौशना मुश पतली गली है, यहां बहुत पतली गली है, तो यहां पर वाले में जाना है, उपरी जूप आता है, और वह चड़ के जाना है हम लोग यहां पहुंचे हैं चड़ाई करी है हमने और गायों से लड़े-बिड़े और तो हम लोग अब फाइनली पहुंच गए हैं राम आसरे तो मतलब यह पूरा मलाइका ही बना रहता है और इसके अंदर फिलिंग क्या रहती है इसके अंदर फिलिंग यह हुटती है काजू पिस्ता बता है तो जैसे कि अभी हमने अंदर देखा वो मलाई पान बनाने का तरीका था इसके सम्तिंग वेरी न्यू मैंने कभी सुना भी नहीं है मलाई पान के बारे में और उपर से यह है सांडविच समोसा यह दो चीजे बिल्कुल भी यूनीक और न्यू हैं तो हम लोग तो मलाई पान और सांडव समोसा भ्राइब है तो जैसमें अलू है मतर है कुछ सौस है थोड़ा से कोकोनेट दिखना है मुझे थोड़ा जनिया भी है थोड़ा स्पाइसी है और थोड़ा से सिम्ला मेंच भी है चाहिए तो बहुत तेस्टी है तो हमारा अब यह खतम होता है बहुत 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 मजा आया कुछ नयार्ज ट्राय करने को भी मिला और यह देफिनिटली यहां तक कल के आना वस वर्थ इट हम लोगो ने अपने घरवालों के लिए भी पैक परा रहा है और हम लोग प्रोपर लोकेशन आपको समझा नही सकते क्यों भी दबाईएगा ताकि मैं जब भी वीडियो डालू आपको एक नोटिफिकेशन आजाएगा बाई